प्रण नमस्कार मैं हूँ आपका मित्र आपका सखा आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी का हारदी कभे नंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, वेलकम करता हूँ आपका राशिपल में सिर्फ कुंडली टीवी पर इसलिए कुंडली टीवी को लाइक करें सब्स्राइब करें शेर करें हमारे वीडियोस यूट्यूब और फेस्बूक पर तो चलिए मेश से लेकर मीन राशी के राशी फल के साथ साथ आपको बताते हैं आपका लखी नंबर, लखी कलर, लखी डिरेक्शन, लखी टाइम राशी अनुसार उपायों के साथ साथ जान लीजे बर्थडे और मेरेज एन्वर्सिरी के खास उपाय और प्रोग्राम के लास्ट में हम आपको बताएंगे आज का विशे शुपाय तो चलिए शुरुवाद करते हैं आज के राशी फल की लेकिन सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांकी आज मंगलबार का दिन है तारीखे 21 मई 2019 जेश्ट महा के कृष्ण पक्ष के तृत्या तिति पर चंद्रमा धनु राशी और मूल नक्षत्र में रहेंगे आज का भागयां के दो शुब रंग है सफेज शुब दिशा है व्याइवकून रहू काल रहेगा शाम को 3 बच कर 41 मिनट से लेकर शाम को 5 बच कर 23 मिनट तक भदरा रहेगी दोपहर को 1 बच कर 25 मिनट से लेकर अगले दिन रात को 1 बच कर 40 मिनट तक अभी जीत रहेगा सुबह 11 बच कर 15 मिनट से लेकर दुपहर 12 बच कर 45 मिनट तक सिद्ध योग और साध्य योग है आज वर विशेश क्या है देवी जेश्ठा का विशेश पूजन है आईए इस बारे में विशेश जानते हैं लक्षमी की बड़ी बहन जेश्ठा के नाम पर इस महा का नाम पढ़ा है आज तीसरी तिति यानि के तृत्या पर देवी जेश्ठा की विशेश पूजा का विधान है इनके उपायों से सुहाग की रक्षा होती है गरह कलेश दूर होते हैं रोगों से मुक्ती मिलती है संतान के कष्टों का निवारण भी होता है तो चलिए बात करते हैं आज के राशी फल की और आपको बताते हैं मेश राशी से लेकर मीन राशी का राशी फल के साथ साथ राशे नुसा रुपारे भी मेश यानिक एरीज मौज मस्ती का महौल आपके लिए शुब रहेगा आपके सामने अपने करियर में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे आपकी जिन भी लोगों से मुलाकात होगी उससे आपके मददगार लोग सामने आएंगे फाइदा होने के योग बनेंगे आपके कारों को सराना होगी व्यापार में लाबदाय किस्तिती बनेगी आज के लिए आपका लखी नमबर रहेगा टू लखी कलर रहेगा वाइट लखी डिरेक्शन रहेगी नॉर्थ वेस्ट लखी टाइम रहेगा शाम को साड़े चार सचे बज़े तक का और उपाय के तौर पर देवी जेश्ठा पर चड़े सिंदूर से मस्तक पढ़ते लख करें बात करते है राशे नमबर दो व्रिश यानि के टॉरस की आपके लिए परेशानी हो देने वाला दिन रहेगा किसी के मदद करने के लिए पहल करेंगे आप कामकाच की स्तिती में कुछ परिवर्तन आएगा या आपके सामाजिक दारे में कोई फेर बिदल होगा रोजमरा के कामों में मन नहीं लगेगा व्यवधान आएगे अपने स्वास्ते के प्रती चिंता आपको रहेगे आज के लिए आपका लगकी नंबर रहेगा लगकी कलर रहेगा ब्लैक लगकी डाइरेक्शन रहेगी वैस लगके टाइम रहेगा सुबह नौसे साड़े दैस बजे तक का और उपाय के तार पर देवी जेश्ठा पर मसूर चढ़ा कर गरीब महिला को दांग करे बात करते हैं राशन नमर तीन में थो नियाने की जमनाई की किस्मत आपका पूरा साथ देगी आज कहीं से पैसे मिलने के यूग बन रहे है प्रेमिया जीवन साथी के साथ कुछ समय जोरूर बता पाएंगे आप अविभायतों का अविवा आज तै हो सकता है बिजनस पार्टनर से आपको धनलाब हो सकता है निया एलीन संबंदी मामलों में सफलता मिलेगी आज के लिए आपका लखी नंबर रहेगा सबिन लखी कलर रहेगा गले लखी डायरेक्शन रहेगी आपके नौर्थीस्ट लखी टाइम रहेगा सुबह नौ से साढ़े दस तक का और रुपए के तौर पर देवी जेश्टा पर छे लॉंग चड़ा कर कपूर से जला दे तब क्या है खास उन लोगों के लिए जिनका आज है जनम ने बर्थवड़े का विशे शुपए क्या है जान लीजे लाल मिर्ची सिर से वार कर देवी जेश्टा के सामने कपूर से जला दी जिससे क्या होगा रोगों से मुक्ती मिलेगी बात करते है राशी नमबर चार कर क्याने की कैंसर की आज आपके संपर्क और संबंध बहुत साथ देंगे पूरा साथ ने भाएंगे आपको नए मित्रों के संगती में ले जाएंगे नए संपर्क होंगे और नौकरी का कोई निया मौका भी आपको मिल सकता है कॉम्पटिशन में सफलता भी प्राप्त होगी और वेफसाय के मामलों में सफलता मिलेगी आज के लिए आपका लखी नमबर रहेगा फूर लखी कलर रहेगा ब्लू लखी डाइरेक्शन रहेगी आपकी साथीस्ट और लखी टाइम रहेगा दो पहर को बारा से दिर में डेड़ वजे तक का और उपाय के तार पर जेश्टा गोरी पर लाल कनेर के फूल चड़ा है बात करते है राशी नमबर पांच सिंग यानिक लियो की बेहद उससाही और जिंदादेल लोगों से आपकी मुलाकात होगी बड़ी योजनाओं और बड़े विचारों पर बात होगी समस्याओं को समाधान निकालने या बिचार कुछ ऐसे आएंगे लोगों के सामने जो काफी आपको सफलता दिलाएंगे आपकी इमेज बनाएंगे परिवार में आज थोड़ी अन्बनमी अकल है भी संबाव है कारोबार के बढ़ते खर्चे आपको चिंतित कर सकते हैं लिए आपका लगे नंबर रहेगा त्री लगे कलर रहेगा यलो लगे डियरेक्शन रहेगी नौर्टीस लेके टाइम रहेगा सुबर साड़े साथ साथ से नौ बजे तक का रुपाय के तार पर देवी जेश्टा पर लॉंग चड़ा कर ऑफिस के दराज में रखें बात करते हैं राशी नंबर छे कन्या यानि के बर्गुकी धर्म कर्म में रुच्छी बढ़ेगी साथ उसंतों का दर्शन करने का स्वभाग्य मिलेगा अगर आप टैसों के लिए किसी मामले को लिकर परेशान है तो आप आज किसी की सलहा जरूर लें आपको समाधान जरू और उपाय के तौर पर देवी जेष्ठा पर चढ़ा तेच्पत्र टेक्स्ट बुक में रखें तो फ्रेंज अब खास टाइम है आज के घ्रैकलेश से मुक्ति दिलाने के विशेश उपायगा जानने का क्या है देवी जेष्ठा के विदिवत पूजा कीजिए लाल चंदन क कर पंदरा मिनट तक बात करते राशी नंबर साथ तुला यानिक लिवराकी नौकरी को लेकर आपके दिमाग में कोई योजना बन सकती है उस पर अमल करना का समय आ गया है दफ्तर में काम जादा रहेगा अभी सभी तरफ से खुशियां मिलेंगी निर्मान कारियों में व्य बात करते है राशी नंबर आठ वरिष्चेक यानिक स्कॉर्पियों की आपको कोई नई जिम्मेदारी स्वांप दी जाएगी खरीदारी करते समय भी थोड़े आत्म निरेंतरण की कोशिश करें तमाम तरह की जिम्मेदारियां आज आपको तिन भर विस्तरक्त बना सकती है मांगले कारेओं के लिए सम्मिलित होने का अफसर प्राप तो होगा दम पते में आनंद रहें आज के लिए आपका लखी नंबर रहेगा टू लखी कलर रहेगा वाइट लखी डिए डियरेक्शन रहेगी नौर्ट्वेस लखी टाइम रहेगा शाम को साड़े चार सचे पैसों के स्तिती में सुधार लाने के लिए एक नए सरे से कोशित शुरू कर सकते हैं, आप मन में मौज मस्ती का इरादा जरूर रहेगा, व्यर्त के कारियों में समय वतीत होने से हीज होगी आपको, डिप्रेशन होगा, मित्रों से मुलाकात होगी, कारोबार सामानने रहेग आज के दिन आपका लखी नंबर रहेगा, फाइफ लखी कलर रहेगा, क्रीम लखी डिरेक्शन रहेगी, नौर्थ लखी टाइम रहेगा, शाम को तीन से साड़े चार बज़े तक का, रुपाय के तार पर लाल स्केच पैंस से समस्या लिखकर देवी जेश्टा पर चड़ा और नौकरियां बिजनिस में ऐसे काम का प्रस्ताव मिलेगा, जिसमें आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं, व्यापर एक यातरा सफल होगी, जीवन साती का सही होग प्राप्त होगा, प्रेम में सफलता मिलेगी, सकरातमक रही वाई या आपका, लोगों को बहुत पसंद शेक्षनिक और कानूनी किसम के कारियों में आपको मिल रही सफलता वीचारी रहेगी, आज के लिए आपका लखी नंबर रहेगा, बन लखी कल रहेगा, मरून लखी डिरेक्शन रहेगी, आपकी इस लखी टाइम रहेगा, सुबह चाड़ साथ से नौ मज़े तक का, और उ आज जादातर दिन शांतिय से बीतेगा, घर में यातरा के कारिक्रम पर विचार होगा, मानसिक तौर पर बहुत शांतिय और अस्थिरता महसूस करेंगे, आज के लिए आपका लखी नंबर रहेगा, बन लखी कलर रहेगा, रेड लखी डिरेक्शन रहेगी, इस लखी अदम बढ़ाएंगे, आज पुराने मित्रों से मिलेंगे और नए मित्रों की तलाश भी करेंगे, पैसों का कोई मामला उठेगा, तो उसे आज ही सुलजा लें, जमीन जादात के मामले में उल्जन बढ़ेगी, कारोबार में कोई बड़ी योजना सफलता पूर्वक बना जालेंगे, दाम पत्र में मधूरता रहेगी, आज के लिए आपका लखी नमर रहेगा, फाइफ लखी कलर रहेगा, ग्रीन लखी डायरेक्शन रहेगी, नौर्ट लखी टाइम रहेगा, शाम को 3-4 बजे तक का, और उपाय के तौर पर मुठी बर सतनाजा, सिरसे बार कर द इतना ही कलाब से फिर मुलाकात होगी, आपका राशी पर लेकर, आपकी राशी का भविश्य पर लेकर, अब अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड कमल नंदलाल को जाज़त दीजे, लेकिन एक खास बात, अगर आपको कोई परिशानी है, कोई दिक्कत है, कोई ऐसी प्रॉब्लम में जिसका आपको हल नहीं मिल फा रहा है, तो जो आप वीडियो देख रहे हैं, उसके नीचे कमेंट बॉक्स में, अपनी प्रॉब्लम के साथ साथ, अपनी बर्थ डिटेल्स और अपने कॉंटेक डिटेल्स, यानि कि आपका फोन नंबर और रेमेल आडी लि सखा कमल नलाल को इजाज़त दीचे, नमस्कार.